अपका न्यू यर कैसा गया? बढ़ी बंबे में? पाटी किया? दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ प्रोड़ी चाथ, रेली? मेरा कृस्मस बहुतना पहली चाहिए, पहली बार मैं केली थी ऑन बंबे मैं गया जायनेफ लेवार, किंके से पहले हम चाहेंगे, किसा एक राइक राइक इस से के आपकें बेचие करें चाहेंगे, किसा परष़ी रह may evening. कि मैं काम कर रही थी हाब वा है मुझे बहुत पसंद आता है क्रिसमस के टाम पह वे इतने सारे चर्चेस हैं, लाइट सुंदर लगता है, खासकर मेरी सड़क है एक चर्च है वहाँ पर तो बहुत सुंदर था, बनाया गया था बनाया जीजस का जो मेंजर होता है और यू यू यर में ने गुवा में बिताया, योगा किया बहुत सारा, सुबह सुबह पहले तारीक को डुपकी, के साथ साल शुरू किया मैंने समंदर में, सुबहुत वाइवालों की याद बहुत आती है, मुझे तो हमेशा आती है, मैं काफी टाइम से हो अपने घरवालों के बगहर और उनकी याद बहुत बहुत जादा आती है, और इन्शाला अगले साल वो मेरे साथ होंगे इज़ी अज़ी चले एंग किया जानना चाहिए यह कैसे मिला आपको और यह कैसा रहा मतले यह कैसे बिला आपको यह पको यह अग्थली, तीन साल पहले मैंने अउड़िशन दिया लाइन के लिए अस्ट्रेलिया में इतने सारे रोल्स नहीं है लाइन में क्यूआइ प्रेव पतेल और निकोल किद्मन और रोनी मारा जो में क्रॉक्स अव इस टोरी है वो उनके बारे में बट एक बहुत खास सीक्वेंस है फिल्मे जिसके लिए उनको एक इंडियन पेस्ट रहिए था अस्ट्रेलिया में पेहली बार मुझे बुलाया और रीडिंग की और दिर्टर को पसंदाया और फिर पिछले साल बने शूट किया और आतीक कुछ शोडी की उनस्ताम में हुए है जी, जो मेरा पॉर्षन था वो अर्स्ट्रेलिया में था और बहुत इंट्रेस्टिंग रहा क्योंकि जो हमने शूट किया था वो मेल्बॉन उनिवर्सटी के ग्राउंड्स पर शूट किया जहांपर मैं पड़ी हूं मेरे जो कि दिग्री है, मेल्बॉन उनिवर्सटी से है और हम जिस कम्रे में शूट कर रहे थे, एक तफा में वहां पर दान्स सिखाया करती थी तो बहुत अजीव था वहां पर शूट करना बहुत सालों बाद मेल्बॉन में शूट करना और हर शाम को मैं अपने पापा के साथ दिन यह एक जर्णी फिल्म है और एक मा और बेटे के बीच में जो प्यार है और जो मतलब दूरिया बन जाती हैं बिकॉस अदॉप्शन और मेरा जो किर्दार है वो यह है कि जब जो में चारेक्टर है अपने मा को खोज रहा है धून रहा है जो हमारे, I can't give away too much, but I am trying to figure out a way to do it but हमारे जर्ये उनको आइडिया मिल जाते हैं कि कैसे वो खोड़ सकते हैं अपने मा को and it's a very pivotal sequence कैसा एक्स्पीरियंस देवकाते है निपोल कितमेंडर की इंटर्नेशन स्टाइल और आपनेशन स्टाइल है जी बिलकुल बहुत मुझे आनन्दा है उनके साथ काम करते हुए क्योंकि मुझे लगता है कि जो बहार काम करते हो उनके सेट अलग होता है और डिरेक्टर का पहले तो आप अंग्रेजी में शूट कर रहे हो और अन्दा इंक जो स्टोरी है वो हमेशा सबसे एहम चीज होते है उस सेट पे कोई जादा सीनियर नहीं होता है जूनियर नहीं होता है और कि चीज मुझे बहुत अच्छे लगती है नहीं होता है को जो अच्छे तो मुझे एह इसे वालिओ शटैर के साथ में काम करना इसे हॉलोड डिश्टार के साथ में करम受ए प्रीयं करथ से जोन सबसे मैं रायन गॉसलिंग के साथ काफ करना चाहती हूँ मैंने भी लाला लान देखी है जब हम देख थे मैं एक अस्ट्रेलियन फ्रेंड के साथ देखने गई थी यहीं बंबे में और वो कहरे थे यह तो गाना पे गाना आरहा है मैंने का आपको पसंद आ रहा है कहते हैं मैंने का इसलिए मुझे बॉल्लीवूद पसंद आ रहा था बच्बन में कि कुछ यह लगता है कि जो हॉलीवूद के जानरे है वो अभी बड़े डिलाइटफुल फैंटेसी वाले जानरे आ रहे है क्योंकि हमारे जो आम जिंदगी है वो थोड़ी सी खराब होती जारी है जैसे दुनिया जारी आजकल आप जब न्यूस पढ़ते हो या देखते हो बहुत कथिन वक्त कट रहा है हमारा यहां पर तो I think film has a very important role to play या वो बॉलीवूद हो या हॉलीवूद हो I think for me I feel as an artist my role is to provide joy to audiences and agar मैं अगर मैं वहलीवूद मैं कर सकते हूं बॉलीवूद मैं कर सकते हूं अगर मैं वहलीवूद मैं कर सकते हूं अगर मैं वहलीवूद मैं कर सकते हूं And who have you been? बहुत सारे, Meryl Streep नहीं आजकल बहुत ही talented actors हैं Hollywood मैं Emily Blunt is a favorite of mine, Jennifer Lawrence जो young Hollywood के actors हैं मैं बहुत relate करती हूं से क्यूंकि मैं भी बड़ी हूई हूं Australia में तो culturally relate करती हूं And inspired होती हूं क्यूंकि उनको डर नहीं लगता है वहर किरदार ने बाहने को तेयार हैं वह स्टोरी के बारे में सोचते हैं आपने stardom के बारे में कम सूचते हैं And I think that's a very good thing for an actor Balaji Ji, आपने ये film आपने Hollywood film की भी और आपने कई सारे Hindi film में भी किये तो कितना different होता है वहां के culture में काम करना और यहां की culture में काम करना आपके लिए कितना different होता है कितना changes लगता है आपको यहां काम करना और वहां काम करना जी पहले तो अगर जब आप आप इंडिया आते हो हमेशा चेंज हो जाता है क्योंकि महाल अलग है, culture अलग है तो वह तो basic चीज हो जाती है But मुझे लगता है के आज कल boundaryless हो गया है अप चे से कह रहे थे Priyanka Chopra Dipika और Irfan Khan सब लोग traverse कर रहे boundaries को तो as an actor it's our duty to be able to perform in any environment and I think that जो adjustments होते है वो हर Bollywood set में भी होते है यह नहीं है के मैंने Australian films भी है Save Your Legs पे जब मैं जब कर रही थी तो वो अलग था क्यूंकि Australian जो humor होता है set पे जो culture होता है जो style होता है बात करने के between the actors it's very different मुझे cultural adjustments बहुत पसंद आते हैं इसलिए मैं जाती हूं वापस काम करने के लिए यहां पर भी आती हूं हर time में experiment करती हूं तो बहुत पसंद आता है क्यूंकि आप Australia से बिलॉंग करते हैं तो हम कोई ऐसे Australian film या Australian TV या कुछ देखेंगे हम आपको upcoming project आपके मैं जिकर नहीं कर सकती हूं पर मैं मुस्कुरा के बता देती हूं जी जी कुछ नाम देना चाहेंगे हम दो मेने बाद हम बात करेंगे तो मैं आपको रहाज़ा है जी है या फिल्म या कुछ है बतलब डॉनों चीज हो रहे हैं हम जब contract मुझे NDA अभी sign किया गया है मैंने sign किया है तो जब मैं बात कर सकती हूं मैं बिल्कुल बात कर सकती हूं अच्य ये लाइन किया बात कर सकती हूं तो I think अने वाली है इंडिया में, इंडिया का जो अर्के है, बहुत एहम है मलाइन के लिए एक इंडियान स्टोरी है, एक माँ बेटे की स्टोरी है, फैमली की स्टोरी है जो हमारे Indian मुझे बहुत भीलीफ है इस फिल्मे क्योंकि मैं Australian Indian हूँ और ये एक Australian Indian story है जो बच्चा आता है Kolkata से वो ऐस्ट्रेलिया में आता है और मेरे जिंदगी से बहुत सारे पारलेल्स है क्योंकि कोई कह सकता है कि जब मैं इंडिया थी मैं भी अपना घर खोज रही थी के मेरा कल्चर क्या है, इडेंटिटी क्या है, तो बहुत ऐसे पारलेल्स है मेरे अपने जिंदगी के साथ और प्रमोशन के अपने आपने पारलेल्स है अपने प्रमोशन के अपने अपने प्रमोशन के अपने बात कर रहे थी अपने प्रमोशन भी होगा और देव कटेल या पर वह भी रहा है उसके बार मुझे अभी पता नहीं है तो अभी आपको पता चल जाएगा अगर हो रहे है जी और जो प्रोजेक्ट है आपका वो है बेगम जान की हिंदी फिल्म है वो जाना चाहे है कि वो उसकी शूटिंग अपसे और पैसारा एक्स्पिर्स बहुत सुंदर वक्त बिताया मैंने बेगम जान के सेट पे शीजीत मुखर जी का पहला बॉलिवूड फिल्म है वो एक बहुत गनन डिर्क्तर है कोलकता में अशनल आवर्ड विनर है और मेरा इच्छा था के में बहुत प्रॉम प्लेक्टर है करूं कि रएद चे़ू है प्रोफूर सिक्षर करूं कि इंदियमें और प्रोड भॉडिया बीडिया बालन में बहुत सालों से देखती आइउं और जो दोनों मुझे बहुत इंस्पार करते हैं वो अपने चारेक्टर में हमेशा रहती है वो बहुत ही फोकस्ट है मैं बहुत खुश नसीब हूँ के मैं ऐसे अक्टर के साथ मुझे मुझे मौका मिला एकाम करने के लिए या रन्बीर या आयushman या विद्या जी सब बहुत फोकस्ट हैं सब बहुत सिरिसली लेते हैं अपने काम को अपने बहुत इंस्ट बहुत अपने हैं अपने वाँद को समझ सेट पे अवाँश खुश दोने कुछ दोने ।ो फिल्म की शुदी अपने को समझ रहा इं? आपते डेये और अब किक कर देख देखर देखकोंपने नसकित पार, पंक के साथ का पैसा एक्सप्रिया हुआ है बहुती का इन्टेटर्विगी चुब्ल और प wnवर्य इंट पैसे रियनके च सब्सझ पाहलाAN जो अक्टर्स थे, it was a very very important thing, के हम एक उनिट के तरह बहेव कने, and he has great leadership qualities and I am very fortunate I got to work with him. क्योंकि जाते आपे, वीवर्स को क्या कुछ कहना चाहेंगे? जाते दोनों आपके फिल्म के जरी और जिसा कि हम सभी जानते आपका ली कहना है कि अभी ना कुछ डिस्क्लोश नहीं करना जाते हैं, और भी आपके प्रोजेक्त हैं, आप चुछ अश्टेलियन प्रोजेक्त हैं, क्या आपके आपके हैं, अबाओके जाते हैं,